पद्मा एकादशी चान्दी का दान करना होता है शुभ भाद्रपद के शुकल पक्ष में पढ़ने वाली एकादशी को पद्मा एकादशी के नाम से जानते हैं इस साल यह एकादशी 9 सितंबर के दिन है ऐसी माहियता है कि चातरमास के शयन के बाद भगवान विश्नु यसी दिन करवट बदलते हैं हमारे शास्त्रों में इस एकादशी का बहुत ज्यादा महत्व बताया गया है राक्षसों द्वारा स्वर्ग छीन जाने के बाद इस दिन देवताओं ने दुबारा स्वर्ग हासिल किया था इस खास दिन भगवान विश्नु और मातालक्ष्मी की पूजा की जाती है भगवान की सच्चे मन से पूजा करने से आपकी सारी मनों कामनाय पूर्ण हो जाती है पद्मा एकादशी के दिन भगवान विश्णु के वामन अवतार की पूजा का महाट में है भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि जो व्यक्ति पद्मा एकादशी के दिन उनके वामन अवतार की पूजा करता है वे एक साथ ब्रहर्मा विश्णुए वन्मशिव की पूजा का फल प्राप्त कर लेते हैं एसा व्यक्ति पृत्वी लोग में यश और समान प्राप्त करता है तथा मृत्यु के बाद स्वर्ग लोग में स्थान प्राप्त करके चंद्रमा के समान चमकता है पद्मा एकादशी के विश्य में शास्तर कहता है कि इस दिन चावल दही एवन चानी का दान करना उत्तम फलदाई होता है जो लोग किसी कारण वश्पदमा एकाध शी का वृत नहीं करबाते हैं उन्हें पदमा एकाध शी के दिन भगवान विश्णू के विभिनवतारों की कθा का पठ करना चाहिए विश्णू सहसर नामे इवम रामायान का पठ करना भी इस दिन उत्तम फल्दाई होता है